नमस्ते दोस्तों, आज हम गेहूँ के आटे का और पालक का बहुत टेस्टी नाश्ता बनाएँगे, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। उसके लिए हमने गेहूँ के आटा को ले लिया, अब इस तरह से पानी डाल के बढ़िया सा घोल तैयार कर लेना है। पहले गाढ़ा घोल ही तैयार करना है थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत ही आसान है। पालक जब भी हो ये नाश्ता बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। देखिए इस तरह से गाढ़ा घोल तैयार कर लेना है, गुलथिया नहीं रहनी चाहिए। अब थोड़े से मसाले ऐड कर देना है, जैसे लाल मिर्ची पाउडर, अजवाइन, जीरा, हींग, थोड़ा सा गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। अब हरी मिर्च और थोड़ा सा कटा हुआ बारीक प्याज डाल देना है। अब पालक डाल देना है। पालक को अच्छे से धो के काट लिया है, अब इसको भी डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। अभी थोड़ा सा पालक बचा उसको भी डाल देना इसी में। अच्छे से पालक गल जाता है, नमक पड़ा रहता है इसलिए बढ़िया सा गल जाता है और अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अच्छे से फेंट लेना इसको। ये नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। थोड़ा सा पानी और ऐड कर देना है। अभी पानी कम लग रहा है, थोड़ा सा पानी और डाल देना है। इसको चिल्ला भी कहा जाता है। ये पालक वाले चिल्ला हैं, खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। बिना पालक के भी बना सकते हैं और फटाफट बन के तैयार हो जाते हैं। इसको दस मिनट के लिए रख दिया था, जिससे पालक बहुत अच्छे से नरम हो चुकी है। अब इसको बना लेना है। एक पैन ले लिया, उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल लगा देना है। पैन को अच्छे से गर्म कर लेना है। अब घोल को डाल देना है और अच्छे से हाथ से फैला देना है। पतले पतले बना लेना है इनको, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है। देखिए इस तरह से हाथ से फैला देना, बहुत अच्छे से फैल जाता है। एक्स्ट्रा आटा निकाल लेना है। देखिए एक्स्ट्रा आटा घोल निकला आ रहा है, इस तरह से निकल आएगा। अब मीडियम आंच पे इसको सेंक लेना है। हाई फ्लेम पे नहीं सेंकना, नहीं तो जल जाएगा। अब थोड़ा सा तेल ऊपर से डाल देना है। अब इसको पलट देना है। जब एक तरफ से सेंक जाएगा तो पलट देना है। दूसरी तरफ भी अच्छे से सेंक लेना है और मीडियम आंच पे ही सेंकना है, जिससे अच्छे से पक जाएगा और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसको बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और चाय के साथ बहुत अच्छा लगता है और हेल्दी नाश्ता है ये। इस तरह से बच्चे पालक भी खा लेते हैं। बढ़िया सा घुमा घुमा के सेंक लेना इसको। अब फिर पलट देना एक बार।
देखिए तैयार हो चुका है, इसको निकाल लेना है एक प्लेट में। ऐसे ही दूसरा वाला भी बना लेना है। ये गरम गरम ही खाने में अच्छा लगता है। बनाते जाइए और सर्व करते जाइए, तभी अच्छा लगता है, ठंडा नहीं अच्छा लगता है। दूसरा वाला भी इसी तरह फैला देना है। देखिए बहुत अच्छे से फैल जाता है ये। अब इसमें भी तेल लगा देना है और पकने देना है थोड़ी देर। अब इसको भी पलट देना है। दोनों तरफ़ से सेंक लेना है। ये भी पक चुका है, इसको भी निकाल लेना है। अब इनको सर्व कर देना है। टमाटो केचप के साथ सर्व किया है, चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद दोस्तों।